हेलो एवरीवन, आज हम लोग कर रहे हैं exercise 1.6 का क्वेश्चन नंबर 5। जो लोग नए हैं उन्हें बता दूं कि ये exercise 1.6 का क्वेश्चन नंबर 5 है और ये R D Sharma की बुक से है, class 8 के लिए है। चैप्टर का नाम है rational number. ठीक है, एनसीईआरटी के साथ साथ आपको R D Sharma की बुक से भी पढ़ाई करनी चाहिए। अच्छे क्वेश्चंस दिए हैं उसमें आपका कंसेप्ट बहुत क्लियर हो जाएगा, तो आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे एग्जाम में। इसलिए मैंने R D Sharma की बुक से वीडियो बनाना स्टार्ट किया है। ठीक है, चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। Question number 5, find the multiplicative inverse या reciprocal of each of the following rational numbers. यानी आपको कुछ rational numbers गिवन हैं और इन्हें आपको, अ, कन्वर्ट करना है या इनका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स लिखना है या रेसिप्रोकल लिखना है। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स या रेसिप्रोकल सेम चीज़ होती है। ठीक है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्यों इसे कहते हैं, मतलब रेसिप्रो, रेसिप्रोकल या मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स वो नंबर होता है, वो rational number होता है जिसको इसके साथ मल्टीप्लाई करने पे आंसर 1 आ जाए, इसीलिए इसे मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कहते हैं। आप देखोगे जैसे 9 है आपका पहला क्वेश्चन, तो आप 9 के साथ किससे मल्टीप्लाई करोगे कि आंसर 1 आ जाएगा। ऑब्वियसली आप 1/9 से मल्टीप्लाई करोगे, है ना। तो जब ये कैंसिल होगा तो आंसर आपका 1 आ जाएगा। तो रेसिप्रोकल यहाँ पे क्या हुआ, ये हुआ, मतलब जिस भी rational number से मल्टीप्लाई करने पर, गिवन rational number को मल्टीप्लाई करने पर आंसर 1 आ जाए, वही मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स या रेसिप्रोकल कहलाता है। तो हम क्या करते हैं, इसको सीधा सीधा सिंपल सिंपल लिख देते हैं कि 9 का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, 1/9। ठीक है, ये हो जाता है हमारा आंसर। रेसिप्रोकल या मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स दोनों सेम चीज़ है, बट हमें ध्यान रखना है कि हमें वो नंबर लेना है जिससे मल्टीप्लाई करने पे आंसर 1 आ जाए। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अब माइनस सेवन है, माइनस सेवन का multiplicative inverse one upon minus seven हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं ट्वेल्व अपॉन फाइव। अभी देखिए बाकी तो आपके इंटीजर्स के फॉर्म में थे तो आपने इजीली कर लिया। अब यहाँ ये पी अपॉन क्यू के फॉर्म में है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ भी सेम चीज़ करेंगे, 1 अपॉन में ट्वेल्व अपॉन फाइव लिखेंगे। ठीक है, अब आप ध्यान से देखिएगा कि ये एक हमारा rational number 1 है और दूसरा ये है, तो हम इसको अब कैसे लिखेंगे, 1 अपॉन 1 इंटू फाइव अपॉन ट्वेल्व। यहाँ पे डिवीजन हो रहा है, ये डिवीजन के लिए है, तो हम जब मल्टीप्लाई करते हैं तो जस्ट इसका उल्टा लिखते हैं, तो यानी कि फाइव अपॉन ट्वेल्व। अब हमारा रेसिप्रोकल भी यही हो जाएगा, फाइव अपॉन ट्वेल्व।
ठीक है, चलिए यहाँ पे क्या करेंगे, सेम चीज़ है, यहाँ पे भी one upon minus seven upon में नाइन। अब जब इसको सॉल्व करोगे आप तो one upon one into nine upon minus seven, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया actually nine upon minus seven, यही इसका रेसिप्रोकल हुआ। आप आंसर चेक कर सकते हो। मान लो हमने इसको मल्टीप्लाई किया माइनस सेवन अपॉन नाइन को मल्टीप्लाई किया इससे, ठीक है, नाइन अपॉन माइनस सेवन से, तो क्या होगा, ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये कैंसिल, आंसर वन आ गया। तो बस यही तो कंडीशन होता है रेसिप्रोकल का, जिससे मल्टीप्लाई करने पे आंसर वन आ जाए, वही होता है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स या रेसिप्रोकल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट करते हैं। यहाँ पे दोनों सेम साइन है, it means कि ये पॉजिटिव रैशनल नंबर है, यहीं पे कैंसिल हो जाएगा। तो आप इसको लिखोगे one upon three upon five, तो इसका रेसिप्रोकल निकल के क्या आएगा, one upon one into five upon three, यानी कि फाइव अपॉन थ्री इसका रेसिप्रोकल होगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पे हमारे पास दो नंबर्स दिए हुए हैं, दो रैशनल नंबर। अच्छा, पहले यहाँ तो देख लीजिए कि यहीं पे ये कैंसिल हो रहा है। एक बार हम इसे लिख लेंगे, दोनों न्यूमरेटर का प्रोडक्ट लिख लेंगे, टू इंटू नाइन अपॉन में थ्री इंटू फोर। चूँकि ये मल्टीप्लिकेशन है तो multiplication of rational number equal to क्या होता है, product of rational number upon में, sorry, product of numerators upon में प्रोडक्ट ऑफ डिनोमिनेटर्स। अब हम इसे कैंसिल कर सकते हैं टू से टू टाइम्स में, थ्री से थ्री टाइम्स में। आंसर क्या निकल के आया, थ्री अपॉन टू। ये आंसर नहीं है, सॉरी ये आंसर नहीं है, ये कैलकुलेट किया हमने तो थ्री अपॉन टू हमें मिला। अब एक्चुअली हमें थ्री अपॉन टू का रेसिप्रोकल निकालना है, तो हम क्या लिख सकते हैं, one upon three upon two. तो क्या हो जाएगा, one upon one into two upon three. ये जो सारी चीज़ें हैं ना, ये मैंने आपको बस समझाने के लिए लिखा है, एक्चुअली मैं इसे लिखते नहीं है, सीधा सीधा लिख देते हैं कि टू अपॉन थ्री इसका रेसिप्रोकल होगा। तो फाइनली तो वही आने वाला है, टू अपॉन थ्री, ये आंसर होगा। क्लियर। तो इस क्वेश्चन में हमें रेसिप्रोकल निकालना था, अलग-अलग तरह के क्वेश्चंस थे, तो समझ में आ गया होगा आपको। बाकी इसमें अभी और भी क्वेश्चन बाकी हैं, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care, have a nice day, thank you.